आज हम तभे पतन खाते हैं कि आज के बाद ना तो हम अफीम की खेती करेंगे ना किसी को करने देंगे विकास के कारियों में सहयोग करेंगे जाहिन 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 अफीम की खेती ना होने रिजाए और जो भी लोग इस अवैद्ध काम में सनलिफ्ट हैं उन्हें हम लोग जो है वो जेल भेजें और उन्हें कानूनी प्रक्रिया का सामना करवाएं उसी के तहट यह गड़िया आमकुदर का छेत्र जो क्यतंत नक्सल प्रहावित चेत्र है यहाँ पे प्रशासन हम सबों ने यहाँ पर कैम्प लगाकर पिछले कई दिनों से लगातार अफिम का विनस्टिकरंट किया है और लगवग 220 से एकर से अधिक के छेत्र में यहाँ पर विनस्टिकरंट किया गया है और मैं कह सकता हूं कि गड़िया आमकुदर का छेत्र एक तरीके से आज की डेट में एक अफिम फ्रीज जोन है और यह अभियान जो है यह जिले के आनि जितने भी ऐसे क्हितर हैं जहांपर कि इस तरीके से अफिम की खेती होती है वहांपर चलाया जाएगा ज़ाम लोग यहां पर कैम्प किये हका कि हम लोग sabem देखा कि यहांपर विकास की औ आज से शुरू होगी और इसमें लोग अफीम को छोड़कर लोगों ने संकल्ब भी लिया है यह फीम की खेती को छोड़कर गयर कानुनी गतिविदी को छोड़कर यह सभी लोग जो है हम लोग का मुखेधारा में आते वे और विकास में साथ देंगे करते हैं परंतु जो लोग होते हैं जो मासूम और निर्दोष लोग है इनको एक तरीके से गुम्राह करके इसमें प्रयोग कियाता है कि आप कीसी भी इस तरीके के लोग divers कर वा रहो हैन के चक्कर में ना पड़ें और बिल्कुल जो कानूनी रूप से आप जिसकी खेटी कर सकते हैं वैसा करें और अधिक साधिक लाब कमाएं और आई कमाएं यह एक बहुत बड़ी चेहट है मुझे लगता है कि विखेल पॉप CRPF लोगों ने जो किया है यहां पर यह विगत कु सबी पतादीकारी जिला के वरीये पतादीकारी भी आज यहां पर पहुँचे हैं लोगों में बहुत उस चीज़का है इस व्यगे से लोगों ने बहुत सारी समझायई जैसे प्रेग्नेंट महिलाएं इन लोगों ने बताए क्योंकि सडग नहीं थी तो जाती है तो रस्ते को लेके हम लोग अगले एक से दो महीने में सभी प्रफोजल पास करवा के जिला से यहां पर जितना विकास हमारे हां से संभव होगा मदों में जितना पैसा है वो सभी हम लोग यहां पर इस गाउं तक पहुंचाएंगे इसके तहट हम लोगों ने लोगों में जागरुकता भी फैलाई है ताकि लोग में भी इवाली इच्छा बन सके कि हम लोगों को अफीम की खेती से बाहर निकलना है और कुछ और विकास की तरफ हम लोगों को उसका लाब उठाते हुए आगे बढ़ना है कई सारी लोगों की समस्याइं भी सुनी गई हैं रोड की स्कूल की करवा के यहां पर पहुंच वाएंगे और स्वास्त और सिक्षा की जहां तक बात है उन वाले इंफ्रास्रक्चर को भी हम सुद्रिड करते हुए इन सभी योजनाओं का लाब पहुंचाएंगे तो यह वाला जो हमारा इस साल का पूरा अफीम की खेती नश्ट करने के प्र